हाँ जी भाई, कैसे हैं आप सभी लोग? चलिएगा तो एक और खुशखबरी आपके सामने, SSC कुछ ज्यादा ही मेहरबान हो रही है इस बार आप पे। सबसे पहले तो जिन बच्चों ने फॉर्म फिल नहीं किया है SSC MTS का, तो उनकी एग्जाम फॉर्म की जो डेट है वो थर्टी फर्स्ट जुलाई से थर्ड अगस्त कर दी गई है। इससे पहले जो लास्ट डेट थी वो थर्टी फर्स्ट जुलाई थी, लेकिन अब ये थर्ड अगस्त कर दी गई है। तो जिन बच्चों ने अभी तक फॉर्म फिल नहीं किया है वो अपना फॉर्म फिल कर दीजिएगा, ठीक है। दूसरी बात, नंबर ऑफ वैकेंसीज, काफी सारे बच्चों का डाउट आ रहा था कि सर वैकेंसीज कौन से पार्ट में बढ़ी हैं। तो भाई वैकेंसी जो बढ़ी है वो आपका MTS में बढ़ी है, ना कि हवलदार में। हवलदार में जो पोस्ट है वो एज इट इज है थ्री फोर थ्री नाइन, यानी कि तीन हजार तीन सौ उनतालीस एज इट इज सेम है। MTS में जो थी इससे पहले चार हजार आठ सौ सतासी पोस्ट थी, लेकिन अब जो है वो सिक्स वन फोर फोर हो गई हैं। तो जितनी भी वैकेंसीज बढ़ी हैं वो MTS में बढ़ी है, ना कि हवलदार में, ठीक है। चलिए जी, तो पहले टोटल क्या थी एट थ्री टू सिक्स, और अभी जो टोटल है साढ़े नौ हजार लगभग नाइन फाइव एट थ्री। और एक बात और ध्यान से सुनिएगा, बहुत जल्द ही इसमें भी चांसेस हैं बढ़ने के। जैसा कि आपके सीजीएल में, मैं आपको एक चीज और बता दूं, बहुत जल्दी सीजीएल में भी आपको उधर सुनने को मिलेगा कि वहां भी वैकेंसीज बढ़ेंगी। इसमें भी चांसेस है कि इससे ज्यादा होंगी। और दोस्त याद रखना, इससे पहले वैकेंसीज, इतनी वैकेंसीज कई सालों में नहीं आई हैं, तो बहुत अच्छा सुनहरा मौका है तुम्हारे पास ये। मेहनत करते रहो, दिन हो या रात हो। देखिए एक चीज अपने दिमाग में बांध लीजिए, क्योंकि फॉर्म्स कम से कम कम से कम आपके तीस लाख ऑलरेडी भरे जा चुके हैं, तो तीस से ये पैंतीस भी जा सकते हैं, चालीस भी हो सकता है। लेकिन मैं फिर बता दूं कि हर बच्चा चालीस लाख फॉर्म फिल करने वाला इसकी तैयारी में नहीं होता है, उतना तैयारी में नहीं होता है। लेकिन जो होगा इसमें वो बहुत अच्छी तैयारी में होगा। तो दो पहलू हैं आपको, एक तो ये सोच लेना कि चालीस लाख फॉर्म फिल हुए हैं, दूसरा ये सोच लेना कि भाई इतनी कंपटीशन में मेरा कैसे सिलेक्शन होगा। तो जिन बच्चों का होगा वो भी तो मेहनत ही कर रहे हैं, और आपको भी क्या करनी है, मेहनत ही करनी है। तो दो, और सबसे बड़ी चीज यहां आपको यह भी नहीं परेशान होना कि सर मेरा मैथ्स है या मेरा यहां पर रीजनिंग है। आपको सिर्फ मैथ्स और रीजनिंग को क्वालिफाई करना है। सारा जो खेल खेला जाएगा वो इंग्लिश के साथ खेला जाएगा और या फिर जीके के साथ। और जीके में मैं बार बार आपको बता चुका हूं कि भाई आप कितनी भी मेहनत कर लो, कितना भी पढ़ लो, आप पच्चीस में से पच्चीस नहीं ला सकते, नियर अबाउट इम्पॉसिबल है। इंग्लिश ऐसा सब्जेक्ट है जो आपको पच्चीस में से पच्चीस भी दिला देगा, और देख लेना मेरिट इसी के इर्द गिर्द घूमने वाली है। तो इसीलिए मेहनत कर दो, तो अभी भी आपके पास टाइम है, क्योंकि अगस्त अभी से पूरा पड़ा हुआ है, सितंबर आपके पास है, और अक्टूबर में भी अभी शायद मिड और या एंड में जाएगा। तो आराम से आपके पास अस्सी से नब्बे दिन बचे हुए हैं, जो कि मोर देन सफिशिएंट है उस बच्चे को। और इसी चैनल पे आपकी रेगुलर क्लास आपकी चल रही है। सबसे बड़ी बात है बेसिक्स से चल रही है, बेसिक्स और प्लस क्वेश्चंस दोनों चीजें।
और बहुत जल्द ही मॉक टेस्ट भी आपके स्टार्ट कर दिए जाएंगे, ठीक है। जिस जिस बच्चे को ये वर्ड सुन के अच्छा लगा हो मॉक टेस्ट का, वो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर डालिएगा। हर वो चीज आपको कराई जाएगी जिससे आपको 25 में से 25 दिलाए जाएं, जैसा मैंने फर्स्ट क्लास में वादा किया था। तो प्लीज मेहनत करिएगा, क्योंकि ऐसा नहीं है कि अगर आप नहीं करोगे तो कोई और नहीं करेगा। देखिए, जिसको जरूरत होती है वो करता है, और जब इंसान मेहनत करने का ठान ले तो वो दिन देखता है ना रात देखता है। देखिए, हम भी मेहनत करते हैं, टीचर भी मेहनत करते हैं भाई, ईमानदारी से जो आदमी काम कर रहा है वो मेहनत कर रहा है। अभी देख लीजिए इस समय क्या हुआ, 2.49, रात के 3 बजने वाले हैं और हम अभी भी मेहनत कर रहे हैं, अभी भी कंटेंट आप तैयार हो रहा है। जब दिन रात आदमी मेहनत करता है ना, तो हर समय वो यही सोचता है कि मैं कैसे बेहतर कर सकूं चीजों को। तो ध्यान रखिएगा, आज मैं फिर से वही कहूंगा, आज जो इस समय सो रहा होगा वो कल रो रहा होगा, और आज जो मेहनत कर रहा होगा वो कल हंस रहा होगा। तो आपको क्या करना है ये आप पर डिसाइड करता, कर, करता है। तो ठीक है बच्चों, यहीं तक मैं बस आपसे यही कहूंगा। और दूसरी चीज, जो बच्चे चैनल पे नए जुड़ रहे हैं उन लोगों को मैं बता दूं, उनके कई बार बार-बार डाउट रहते हैं कि सर हम कैसे करें इसको। तो ये इंग्लिश की जो क्लासेस हैं इसी यूट्यूब चैनल पे डेली रात को 8 बजे लाइव चलती हैं, ठीक है, रात को 8 बजे। दूसरी बात, सर पीडीएफ वगैरह कहां पर मिलती है सारी पीडीएफ? तो पीडीएफ मिलेंगी आपको टेलीग्राम चैनल पे, जिसका नाम है English by Sanjeev Thakur, search करेंगे आप, या इसी वीडियो के नीचे लिंक लगा होगा, वहां से भी आप डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हैं। क्योंकि स-, क्योंकि इसमें केवल पीडीएफ ही नहीं मिलती इस टेलीग्राम चैनल के अंदर, आपको डेली जो क्वेश्चंस शाम को कराए जाते हैं उनके क्वेश्चंस के, आ, वो क्वेश्चंस भी इसमें डाले जाते हैं, वो प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस भी डाले जाते हैं। और बहुत जल्दी मैं एक और सीरीज भी स्टार्ट करने जा रहा हूं, आपको जीके जीएस के क्वेश्चंस भी इसके अंदर मैं डलवाऊंगा, प्लस आपके जो अलग क्वेश्चंस हैं और एक्स्ट्रा क्वेश्चंस हैं उनकी शीट्स भी आपको इसके अंदर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की दी जाएगी, ठीक है। तो भाई मेहनत कर लो, हर आदमी मेहनत करने में लगा हुआ है, अगर तुम नहीं करोगे तो इसका मतलब ये नहीं है कि कोई नहीं करेगा, ठीक है। तो यहीं रखते हैं, मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।